क्या ही दन है वो पुरुष जो दुस्तों की यूगतियों पर नहीं चलता और ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता और ना ठटा करने वालों की मंडली में बैठता है परेंदू वह तो यहवा की विवस्ता से प्रसन रहता और उसकी विवस्ता पर राद दिन ध्यान करता रहता है वह सुरक्ष का समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपने रितू में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुड़ जाते नहीं इसलिए जो कुछ वो पूरुश करे वह सफल होता है दुश्त लोग ऐसे नहीं होते वह उस भूसी के समान होते हैं जो पवन से उड़ाई जाती है इस कारण दुश्त लोग अदालत में इस्तिर न रह सकेंगे और ना पापी धर्मियों की मंडली में ठहरेंगे क्योंकि यहवा धर्मियों का मार्ग जानता है परनतों दुश्तों का मार्ग नाश हो जाएगा